इस बैट का बटन दबाने से तिरी गोल्ड की कोईन्स मैगनेट की तरह आकर चबग गए थी अले हाँ फिवान अब इस बतर चल जाएगा ओ चिंडी इंच मेरे को बाया आप कैसे से पगगा है पता नहीं जिंडी इंच मेरे को पिवान मुझे तु लगता है उँख काड़ी के अंदर ख़जान है मुझे तु नहीं लगता कि वहां ख़जान है लेकिन इस पैट में काफी ज्याजा पावर है चिंटू क्या कर रहे हो ये लंच पेरियड में सर मैं इपकल गया हूँ चिंटी घीच मेरे को चिंटू दूर हटो कार से स्टॉप इट सर जो चेल मैंने शुरूरी नहीं किया उसको स्टॉप कैसे करूं कहा चिंटू आपकी बात नहीं मान रहा है मेरी बैट चिंटू मेरी बैट चिंटू मैं आखरी बार बोड़ रहा हूँ तुमको अगर तुम कार से दूर नहीं हटे तो पूरे पीरियट के लिए तुम्हें मुरगा बना दूँगा नहीं सर चिंटू अब से तुम अगले वीक तत मेरी क्लास में मुरगा बना होगे चल अब क्लास चलते हैं और इस बचारे चंटू को भी छोड़ देते हैं मन तो नहीं हो रहा फिर भी छोड़ देते हैं मने बटन तो अफ कर दिया है एक है नहीं चंटू आवे तक चिपका हुआ कियो है वो सकता है इस मैपनेट बैट की पावर थोड़ी हाय हो थोड़ा दू चल लेते हैं तिगनल अपने आपी वीख होजाएगा और चंटू गाली से छूट जाएगा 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 अब रहा है खेल शोड़ा यह मैं क्या देख रहा हूं काल परी तुमने अपनी प्यारी तिमनासा के निर्देश का उलंगन कर दी है हाँ भैमार भैरानी सब तन आशक खंजर की शुद्धी के लिए काल रख करने गई है और हमसे कहा था जब तक मैं न आओं तब तक मेरी वो करना प्रतिशा लेकिन ये विवान और गोपु के साथ धर्ती पर खेल खेल रही है क्योंकि कालपरी की फूट डालो और राज करो की नीती के पर खच्चे उड़ा के गया है ना विवान मर्क तो विवान तुमें भी बना कर गया है भैमार लेकिन मैं उस चूजे विवान को इस अप्रमान का सबग सिखा कर रहूंगी सबक वो भी बिना भैरानी के है अच्छा बताईए आपक ये चुन्बक वाला बला क्या करने वाला जैसे जैसे दिन बेढ़ते जाएंगे वैसे वैसे तुम सबको पता चलता जाएगा इस यंद्र की असली कराबात है जब तेमनासा काल प्रत बुरा करके लोटेगी तो उसके लिए मेरे तरफ से दौफा होगा धलती की तपाई गोपू के तू भी वही सोच रहा है जो मैं सोच रहा हूँ हाँ फेवान मैं भी वही सोच रहा हूँ कि आज मेना गुड लग इतना अच्छा कैसे है नागेट बैट चिंटू की फिर्की का बोनस लेकिन मैं तो चिंटू की परे में सोच रहा हूँ वह अब तो ग्लास में भी नहीं है सब्सक्राइब करते हैं अच्छा करते हैं अच्छा के बारे में कुछ सीखेंगे ओके यह बच्चों छोटी-छोटी खुर्पियां यह पौदे लगाने में काम आती है और यह शवल है इसको हिंदी में हम फावडा बोलते हैं और यह कुदाल है कहीं यह सब इस मैपनेट पैट के खानन तो नहीं हो रहा है यह क्या हो रहा है जुर्वान यह सारे मेटल की चीज़े चुमब क्यू बन रहे हैं गोपू तुझे बैट किस नहीं दिया था एक चाइल्ड फकीर थे क्या हां वो हमारी है क्योंगे उन्हींने मुझे यह बैट दिया था कहीं वो दौब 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 नहीं था अलुवान कहां जा रहा है मुझे इस में अपनट के बारे में पार्टन को बताना चाहिए लेकिन पार्टनर तो हमसार ग्राश से लाई हुए उसकी बुंदो के विदी कर रहा है ताकि वो परिमा को ठीक कर सके नहीं मैं उन्हें डिस्टरब नहीं कर सकता कि यूना मैं इस मेटल को यही जमीन में काड़ दू जब तक इसकी बारे में ठीक से पता नहीं चल जाता कर दो विवाल तो प्रॉब्लेम जॉल्व हो गई मुश्केल हल विवाल मुश्केल तो अभी हल नहीं हुई है असली मुश्केल तो अब शुरू होगी है? इस छोटे चुम्बक का बड़ा करिश्मा बहुत जल्दी देखने को मिलेगा मैगनट की प्रॉब्लम तो टैल गई लेकिन अफम्मी की टाट से कैसे बचूँगा हेतना लेट सो आपस आया हूं स्कूल से एक मिनट एक मिनट मम्मी मुझे बता पहले तो आप टाट होगी तो आपको पुरा लगीगा कि आप ये इतने प्यारे से बच्ची को कैसे डाट दिया और फिर आप मुझे कर खाना खिलाओगे तो एक काम करो ना मुझे सप्राइश कर दो आज मुझे पहले खाना किला दो वैसे भी उजे बहुत भुक लगी है बोलो नहीं, सुनो ये भी कोई सप्राइश है? सप्राइश तो इससे कहते हैं वाव ताइक ये सो बच बबबी मम्मी, अपक्रेड़ो आपका नाम ना आपकी बच्टानेटी पे फुल शोबा देता है आप में वाके बच करूना है करूना मम्मी डायलोग मत मारो और जाओ जाकर इसे पहन कर दिखाओ पता तो चले फिट हो रही है कि नहीं? हाँ वाव मम्मी, ये तो बहुत ही अच्छा ब्रेसित है थांक्यू ये मेटल फ्रेम का नया चश्मा पहन कर मैं एकदम दिलिप कुमार के जैसा लगूँगा दाड़ जी ये क्या हो रहे? ये कैसी चुपक्राइब कुछी? पता नहीं मम्मी मम्मी देखो में क्या हो रहे ये वाण? ये मागनेट वापच किसी आगया? ये क्या हुआ? अरे आनन जी आपकी गाड़ी यह सुबच चिंटु गाड़ी से चिपक गया था और अब इनकी गाड़ी मेरी गाड़ी से चिपक रही है यह हो राधारनगर में याल चांदू छोर अजिदर गया आइएएएएए आईड़ा प्राइन, पुरे भारत नगर में जिप को अंदरन शुरू हो गया क्या? दूर करूं न सबका दो, बोच है जूमा क्लिफ को हैंड अप, हैंड अप येस मुझे मैगनेट काणडे से बेह लिए ही, उसे लुपकूट कर देना चाहिए था है, हब ठीक है अपेभी, ये सब कैसे हो रहा है? मैंने मैगनेट तो कायब ये, ये मैगनेट ये तो चुहंगाव के तरह मेरे साथ चुपक गया है अब मैं क्या करूं? ये शेर सर, मुझे आपकी एल्प भी है क्या हुआ अपिवान? ये हुआ है शेर सर इस मैगनेट की करण मुरी धरती पर प्रॉब्लम शूर हो गई है ये चुमबक तो मैं कहां से मिला? बहुत लब्बी कहान है शॉट में बतागा मैंने इसे जमीन में गाड़ा इसो लुटकप करके गायब किया लेकिन पताने कैसी ये बरबर मेरे पास वापस आजाता है इसका इलट पार्टेर की पास तो जरूर होगा पार्टेर के ओज की मुन्नों की विधी खदम हो गई क्या? बालवेर को अपने विधी पूरी करने में थोड़ा समय लगेगा मैं और मस्ती परी इसे नश्ट करने की कोशिश कर सकते हैं न? हाँ सच्छी? कुल येस चूर चूर होगया उचिप कुछुमबक और इसके साथ चूर चूर होगया खाल परी का घमांड हाँ तबा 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 तेरी एसाब मैं नहीं बोल रहा है जी चूमबक तो अब इस छोटी सी चोट से नासूर बन कया है कुलू, ही तो वापस आगया मुझे लगता है हमें ज्यादा शक्तियों का इस्तमाल करना चाहिए हाँ रुको ये कोई साधरान चूमबक नहीं है जो सिर्फ धातु की वस्तों को अपनी तरफ खींचता है बलकि जो शक्तियां तुम इसे खत्म करने के लिए इस्तेमाल करोगे ये चूमबक उन शक्तियों को भी अपने अंदर खींच लेगा यह इसका मत्रब इसे हम जितनी तोड़ने की कोशिश करेंगी इसकी शक्तियां बढ़ती जाएंगी पॉफरा मुसे नियाष्ट कैसी करेंगी शीर सर्फ ऐसी कोई मुसिबत होती ही नहीं है विवान जिसका कोई हल ना हो मुझे थोड़ा समय दो जब तक शीर सर्फ सेलूशन निकाली तब तक तो मैं कालो कोहलो को मज़ा जगा के आता हूँ उस कालपरी ने मेरी बुद्धी और मेरे कज़ का मज़ा कुआ है मैं ज़ता हूँ धर्ती दोपर सब छोड़गया जोड़ना तववा सब चोड़ना थोभा Merdha और मुरा मान रह 25 पूरह सब मुरना Since it is a book अब बुद्धी मैंना ध्या ऑन के दुने अर्ट कर नदना में तुमने तो कहा था सुरियास्त के बाद बहुत बड़ा कुराम मचे हैं, ऐसे क्या होने वाला है सुरियास्त के बाद? अभी तो धती पर सिर्फ धातू की वस्तुय चिपक रही है। लिकिन एक बार सुर्यास्त हो जाए, फिर इस चुम्बक की शक्ति, धती की चुम्बक ये शक्ति से और भी ज्यादा शक्तिशाली हो जाएगी। अससे होगा क्या? उससे धर्ति के सारे अधोनिक उपकरन काम करना पंध हो जाएगे। आस्मान से विमान नीचे गिदने लगेंगे। समुत्र का पानी सुनामी बनकर पूरे धर्ति को निगल जाएगा। चारो तरफ हाहा कार बच जाएगा। अन गय काल परी। इस बार तुमारी चाल ने बड़ी उड़ान भरी। एमार, ये क्या कर रहे हो तुम? मैंने कुछ नी क्या काल परी। और तुम उड़ कैसे रही होगी। मैं बताता हूँ। की काल परी। बेना दूर की पता की तरों। कैसे आ उट रही है। मुझे तुम लगा था कि ये चुम्बक शिफदर्थी पर काम करता है। लेकिन तौबधों पर जगदाली पर एक्सपेरिमेंट करने के बाद मुझे ये पता चाल गया कि ये चुम्बक यहां भी काम करता है। ये पहाण। नीची उतारो मुझे वर्ना वर्ना क्या होगा? मैं बताता हूँ कहां भेज़ दिया कालपरी को वेवान? खुदी वहाँ जाकर कालपरी से बूछ ले ना? सुरी भेमार्टी इस चुम्बक को ताईलुक भाजी नहीं पसंद है। बल्कि इसे तो मैं पसंद हूँ इसलिए तो बार बार लटकर मेरे हाटों में वापस आजाता है। एन्यवेस, तुमने तो तुम्हारा अटियर इस्तमाल कर लिया। अब मैं अपना माइगनेंट यूज़ कर लूँ। तुम्हारे पास ये एक चुम्बक है। और मेरे पास अंगिनत हतेयार। अले है! अब जबदाली, आए भामार तुर्ट! और तुम दोनों होता। अब ज़्दी से ही बताओ, कि इस चुम्बक को नष्ट कैसे करना। और नह तुम्हों कुमीशा की नहीं, ऐसे ही जिपके रहोगे। जिसके पास जवाब था, उसे तो तुमने बहुत दूर उचाल के तेख दिया। जब तक तुम कालपरी को ढूंडोगे, सुर्यास बोचिता होगा। और खत्म हो जाएगी धरती। जब तुमने कालपरी ने तो कहा था कि इस चुम्मक को कोई इंसान नश्ट भी कर सकता। और सुर्यास के बाद ही इसका असी कोरा मुष्रू होगा। इन में से किसे को भी सॉल्यूशन नहीं पता। आप मैं क्या करूं। मैं सब को कैसे बचाओंगा। विवान, तुम जहां कहीं भी हो। इसे वक्त इस चुम्मक के साथ वे लोग पहुचा। एक है, शीर सुर। कोई पचा मुझे। अरे विवान, अच्छा हो तुम आगे। शौरी ने इस चुम्मक की समस्या का हल ढूंड लिया है। तो चल्दी बते ही न, शीर सर। हमें कौन सा माजिक यूज करना होगा। इस चुम्मक की पावर तो बढ़ती ही जा रही है। इस समस्या का समाधान जादू में नहीं, विज्ञान में है। यानि की साइंस में। हाँ विवान, किसी भी चुम्मक को अगर गरम किया जाए। तो एक सिमा के बाद उसकी चुम्मकी एक शक्ति खत पहुँआती है। लेकिन कही आजा ना हो यह मैं इस चुम्मक को गरम करें। और यह गरमी की शक्ति आपने अंदर कीच को और भी जाद बावर्फुल हो जाए। ऐसा नहीं होगा। मैं अपनी अगनी की शक्ति से इस चुम्मक की शक्तियों को नाकामियाब कर दूँगी। तीक है। जुआला परी, सम्मलती। मैं ने अपनी पूरी शक्तियों का इस्तमाल किया। फिर भी इस चुम्मक पर कोई असर नहीं हुआ। तीन आपने तो कहा था शौरिफ। एक सीमा के बाद शर्मी पाकर यह चुम्मक नष्ट हो जाएगा। लिकिन इस पर तो कोई असर नहीं हो रहा है। शीर सर का बता है वहा हल। कभी भी गलत नहीं हो सकता। पर गलत हो सकता है। हमारा मैथर्ड मेरा मतलब तारीका गलत है। कालपई ने तो कहा था कि इस चुम्मक को कोई इंसान नष्ट नहीं कर सकता। और सुर्यास के बाद ही इसका अस्वी कोरा मुश्रू होगा। बाबा तॉबा ने कहा था कि सुर्ट के ढूपते ही इस मैगनेट की असली शक्ते बाहर आईए। जिसे कोई वी इंसान खतम नहीं कर सकता। और शीरसर ने बोला है कि जुम्बक को एक सीमा तक गरम करने से उसके सारी शक्तिया खतम होटाएगे। इसका मतलब अगर हमें इस मैगनेट को टेस्ट्रॉई करना है उसे सुर्ट की गरमी देनी चाहिए। शाबश विवान यही है जुम्बक को खत्म करने का हल। लेकिन शौरियर सूरच तो करोडो मील दूर है। हम इस चुम्बक को वहां तक पहुचाएंगे कैसे। मतिपरी। अगर हम सब मिलकर अपनी थाकत लगाए। तो ऐसा क्या है इस दोनिया में जो हम नहीं कर सकते। वुलू। यह चुम्बक तो मेरा पीछे ही नहीं चोड़ रहा है। तुम लोगों की लाचारी देख सर ऐसा मन करता है कि तुम्हारी बलता है। अगर यह चुम्बक नहीं रुकाना तो तुम भी उतनी ही लाचार होंगी। क्योंकि ना रहेगा कालोग, ना रहेगी कालोग की फैरानी। विवान सही कह रहा है। अगर यह चुम्बक नश्ट नहीं हुआ, तो धर्ती लोग और वीर लोग के साथ साथ कालोग भी तबाह हो जाएगा। इसलिए तुम हमारी में खुद की मदद करने की भी सोचो। टाइम कम है। तुमकि अगर सूरत दूब गया तो इस मैगनेट वे इतनी शक्तिया आजाएगी कि सब खतम हो जाएगा। सोच लो टिम्मी अंटी। ठीक है। मैं विवान के चारो तरफ चुम्बक पृटी रोधा घरा बना देती हूँ। ताकि वो चुम्बक वापस इस तक ना पहुच सके। तो ठीक है। रेडी? थ्री, टू, वन येस। येस। अशी। तुटी करना? चीत मुबारक हो वीद लोगवासियों। लेकिन मेरी अगली लडाई के लिए सहिया रहना। क्योंकि इस बार मेरी लडाई आर्या पार की हो गए। इस बाद भूत भविष्य और बर्तमान थर्थरा उठेंगे। अशी।